हाथ सुमरनी बगल कतरनी, पढ़े भगवत गीता रे, औरों को ज्ञान बतावे आप रहे खुद रीता रे। यूएनएचआरसी में चीन ने दुनिया को मानवाधिकार का नया पाठ पढ़ाया तो भारत ने यूएनएचआरसी को दिया बड़ा झटका। आज तक यूएनएचआरसी ने जो नहीं सुना होगा वो भारत ने सुना दिया। तो वहीं दूसरी तरफ ईरान के ऊपर बाइडेन ने हमला करने के बाद ये क्यों कहा कि तैयार रहना, क्या अगला नंबर चीन का है? तो वहीं दूसरी तरफ बाइडेन के साथ क्या अब इस्लामिक देश हमला करेंगे चीन के ऊपर? जानेंगे क्या है मामला। इसके अलावा बहुत कुछ, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। राष्ट्रपति जो बाइडेन ने सत्ता संभालने के कुछ ही दिन के अंदर में अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं। उन्होंने सीरिया में एयर स्ट्राइक के बाद ईरान को एक कड़ी चेतावनी दे दी है, साथ ही साथ चीन को भी एक कड़ी चेतावनी दी है। आपको बता दें, अमेरिकी सैन्य ठिकानों पर हमले हुए थे, जिसके जवाब में ईरान के समर्थन वाले समूह मिलिशिया पर हवाई हमले किए गए। अमेरिका ने इराक में अपने सैनिकों के ठिकानों पर हुए रॉकेट हमलों के जवाब में यह कार्रवाई की और कहा यह जा रहा है कि इस कार्रवाई में इस ग्रुप के करीब सत्रह लड़ाके मारे गए। अमेरिकी रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ता जॉन किर्बी ने साफ-साफ कहा है कि यह कार्रवाई इराक में अमेरिकी सैन्य ठिकानों पर हुए रॉकेट हमलों के जवाब में की गई है और पेंटागन के मुताबिक अमेरिकी फाइटर जेट्स ने सात ठिकानों को निशाना बनाते हुए सात 500 एलबी बम गिराए। इनमें से एक ठिकाना ईरान और सीरिया के बॉर्डर पर स्थित जो क्रॉसिंग है उसमें है। अमेरिका का कहना है कि इसी क्रॉसिंग का इस्तेमाल करके ईरान द्वारा समर्थित ये उग्रवादी समूह हथियार इधर से उधर करते हैं। पेंटागन ने साफ कर दिया है कि इस तरह की कार्रवाई आगे भी जारी रहेगी। अगर इराक में या कहीं भी अमेरिकी गठबंधन सेनाओं पर किसी तरह का हमला होगा तो इससे भी बड़ी कार्रवाई अमेरिका अंजाम देगा। अमेरिका ने अब चीन सहित ईरान को ये समझा दिया है कि आने वाले हमले के लिए तैयार रहो। बाइडेन ने ये कहा है कि परिणाम भुगतने के लिए उनको तैयार रहना चाहिए जो अमेरिका के विरुद्ध कार्य कर रहे हैं। आपको बता दें, रूहानी को शायद ये गलतफहमी हो गई है कि एटम बम पर बाइडेन बार-बार बातचीत की बात कर रहे हैं तो ईरान की एटमी ताकत से डर गए हैं। अगर ईरान ऐसा सोच रहा है तो यह उसकी बड़ी भूल है, क्योंकि बाइडेन का बातचीत का ऑफर अमेरिका की कमजोरी नहीं है बल्कि उसकी कूटनीति का हिस्सा है, क्योंकि हथियारों की रेस में ईरान अमेरिका के आगे नहीं टिकता है। ये यूएस एयरफोर्स की इस परीक्षण ने ही दिखा दिया। वैसे एक साथ ईरान और चीन दोनों पे ही निशाना साध रहे हैं बाइडेन। लेकिन चीन के लिए मुसीबतें अब बड़ी संख्या में आ रही हैं। चीन जैसे जैसे दुनिया में अपना प्रभाव बढ़ा रहा है, वैसे वैसे वह अपने दुश्मन भी बनाता जा रहा है। चीन ने अपने विदेश नीति और घरेलू नीति के कारण वैसे तो पिछले कुछ सालों में तेजी से इस्लामिक दुनिया पर अपना प्रभुत्व बढ़ाया है। चीन अपने आगे किसी को कुछ नहीं समझता है। यहाँ तक कि चीन अपने घर में मुस्लिम समुदाय के साथ बड़े अत्याचार करता है, लेकिन चीन की मामले में कोई भी दखल नहीं देना चाहता है। चूँकि चीन धीरे धीरे दुनिया का एक सुपर पावर बनता जा रहा है, उसके कारण विदेशों में भी अब उसका प्रभाव बढ़ गया है। और यह प्रभाव इतना ज्यादा है कि शिनजियांग में उइगर मुस्लिमों पर बेतहाशा अत्याचार के बावजूद इस्लामिक दुनिया की ओर से चीन के खिलाफ एक शब्द सुनने को नहीं मिलता है। यहाँ तक कि अफगानिस्तान में तो चीन ने तालिबान के साथ मिलकर बातचीत तक कर ली। हालांकि इसका अर्थ यह नहीं है कि चीन के इन कारनामों की वजह से दुनिया के इस्लामिक कट्टरपंथियों का ध्यान इस तरफ नहीं गया है। पाकिस्तान में समय समय पर चीनी प्रोजेक्ट्स बलोच और सिंध उग्रवादियों के निशाने में आते रहे हैं। इसके साथ ही ये संगठन चीनी नागरिकों को भी निशाना बनाते हैं। अफगानिस्तान में भी चीनी नागरिकों पर हमला होने की घटनाएं सामने आती जा रही हैं। इसी साल 2015 में बैंकॉक के इरावान सरीन में एक हमले में 20 लोग मारे गए थे, जो सिर्फ और सिर्फ चीनी पर्यटकों को निशाना बनाकर किया गया था। ऐसा इसलिए क्योंकि उस वर्ष थाई सरकार ने करीब 100 उइगर मुस्लिमों को चीन में डिपोर्ट किया था। इतना ही नहीं, साल 2016 में किर्गिस्तान के बिश्केक में चीनी दूतावास को एक हमले का शिकार बनाया गया था। इससे पहले चीनी दूतावासों पर सीरिया और सोमालिया में भी हमला हो चुका है। इंडोनेशिया जैसे देशों में भी चीनी नागरिकों और चीनी मूल के लोगों के खिलाफ गुस्सा देखने को मिल चुका है। महामारी के समय इंडोनेशिया में चीन विरोधी सोशल मीडिया पोस्ट में काफी बढ़ोतरी देखने को मिली थी, जिसके बाद तो सुरक्षा एजेंसियों ने चेतावनी तक जारी कर दी थी कि भविष्य में चीनी लोगों पर हमले हो सकते हैं। आपको याद होगा, पिछले साल जनवरी में चीनी कंपनियों ने पाकिस्तान में अपने कर्मचारियों पर नमाज पढ़ने पर रोक लगा दी थी, जिसके बाद पाकिस्तान के कई मौलवियों और मुफ्तियों ने चीन के खिलाफ अपनी आवाज उठाई थी। इसके अलावे पिछले साल तुर्की में विपक्षी दलों के नेताओं ने राजधानी अंकारा में बैठे नेताओं पर ये आरोप लगाया था कि वैक्सीन के बदले में उइगरों को चोरी छिपे चीन को बेचा जा रहा है तुर्की से। भले ही इस्लामिक देश डर से, राजनीति से, कूटनीति की वजह से चीन के खिलाफ कुछ न बोलें, लेकिन इस्लामिक संगठन विभिन्न देशों के इस तरफ रुख मोड़ चुके हैं और बहुत जल्द चीन के खिलाफ सिर्फ बड़े देश ही नहीं बल्कि ये संगठन भी सामने आएंगे और इनके नमूने देखने को तो मिल ही गए हैं। वैसे अर्दोगन ने थोड़ी हिम्मत दिखाते हुए चीन में हो रहे मुसलमानों पे जुल्म को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उठाने की कोशिश की थी, लेकिन बाकी मुस्लिम देश अभी भी चुप हैं। पर ये संगठन नहीं। ऐसे में आने वाले दिनों में मुसीबत चीन के लिए और ज्यादा बढ़ेगी। वैसे तो यूएनएचआरसी में चीन ने ये साबित करने की कोशिश करी कि शिनजियांग में या किसी भी मुस्लिम क्षेत्र में वो जो कर रहा है वह भले के लिए है, आर्थिक प्रगति हो रही है तो उसके द्वारा किया गया सारा कुछ सही है। हालांकि यूएनएचआरसी को इसमें स्टैंड लेना था और चीन को गलत ठहराना था, लेकिन यूएनएचआरसी गूंगा बनकर बैठा रहा, जिसके बाद भारत की तरफ से भारतीय प्रतिनिधि ने ये कहा कि यूएनएचआरसी का पहले फैसला करना चाहिए कि इसने क्या-क्या अच्छे काम किए हैं और क्या-क्या गलत काम किए हैं, इस पर कैसे सुधार किया जा सकता है। सबसे पहले तो यूएनएचआरसी को सुधार की जरूरत है। वैसे भारत की बात भी सही है, ऐसे संगठन का क्या फायदा जो गूंगा बनकर सिर्फ बातें सुनता रहे और किसी एक देश के इशारे पर चलता रहे। यूएनएचआरसी में भारत ने तुर्की का मुद्दा भी उठाया, चीन का मुद्दा भी उठाया और पाकिस्तान का भी मुद्दा उठाया। साथ ही साथ यूएनएचआरसी की लाचारी को देखते हुए उसके भी रिफॉर्म की बात कह दी। वैसे इससे पहले अपना गुस्सा विदेश मंत्री ने भी निकाला था यूएनएचआरसी के ऊपर। वैसे 15 साल हो गए हैं इस संगठन को और भारत का कहना है कि 15 साल हो गए हैं इस संगठन को और इस समय के बीच में इस संगठन ने क्या पाया और क्या पाने में नाकाम रहा, ये बहस का विषय है और इसे निकालना बहुत जरूरी है ताकि यूएनएचआरसी की कमियों को दूर किया जा सके। भारत की प्रतिनिधि इंद्रमणि पांडे ने यूएनएचआरसी को याद दिलाया कि यह संस्था बनी है मानव अधिकारों का संरक्षण करने के लिए, किसी एक देश के प्रति खड़े रहने के लिए नहीं। वैसे आपको क्या लगता है, क्या मुस्लिम देश कभी कठोर कार्रवाई करने की सोचेंगे चीन के ऊपर? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।